नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी निउस में आपका स्वागत है खब्लो के ओर बनने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर राची के आठ जिलो में टीवी के एर मॉडल सुरू सरकारी अफसरिया करंचारी के खिलाफ शिकायत अब नहीं ले सकेंगे वापस ये छात्र नहीं दे सकेंगे इंटर की प्रैक्टिकल परक्षा भारत के पुरो पेसर का बॉल टेंपरिंग को लेकर एक बड़ा खुलासा इसके साथी बरते हैं शाम तक की बड़ी खबरों के ओर वस्तार से राजे के आठ जिलो में TB Care Model सुरू राजे में मौजूद TB लोगियों के बहतर इलाज के लिए डिफ्रेंसियेटेड TB Care Model राजे के आठ जिलो में शुरू किया गया है कि डिफ्रेंसियेटेड टीवी केर के तहट चनत टीवी मरीज जल्द ठीक होंगे और साथी टीवी से होने वाली मृत्यों में भी कमी आएगी उन्होंने बताए कि स्ट्रीटमिन का मुख्य लक्ष टीवी से ग्रसत मरीजों में मृत्यों के जोखियम को कम करना है बतादी के विश्व स्वास्त संगर्टन की रिपोर्ट के नुसार HIV के मरीजों में टीवी संक्रमन से ग्रसत होने की आशंका 18 गुना अधिक होती है वहीं शराब की लतवाले में 3.3 गुना को पोशित व्रक्तियों में 3.2 गुना धुम्रपान करने वाले में 1.6 गुना और दुमें रोग्यों में 1.5 गुना अधिक होती है भारो तोलन खेल में सीता मढ़ी के तीन नौजवान करेंगे रेफरी 30 दिसंबर 2023 को और नाचल प्रदेश के राजीव कांधी बीवी में रेफरी स्ट्रेनी एक की ली गए परिच्छा में बिहार के 5 व्यक्तियों का चेन किया गया था जिसमें से पट्टा जले के उपिंदर कुमार और महेश कुमार शामिल है तुमहीं सीता मढ़ी से सतीश कु अरुन केसरी, सचीव सुरेश सिंग, जिला ओलम्पिक संग के अध्यक्ष, डॉक्टर रविंदर यादव, खोको संग के सचीव, हरीशंकर प्रशाद, कोसाध्यक्ष, पंजाब कुमार, पर्वु क्रिकेटर अरुन कुमार समेथ कई बड़े लोगों के द्वारा शुपका वर्स 2006 में की गई थी, मालमों कि हिंदी दुनिया भर में सबसे आदा बोली जाने वाली पांच भासाओं में से एक है, आपकी जानकारी के बता दे कि हिंदी दिवस और विश्व हिंदी दिवस में फर्क है, हिंदी दिवस 14 सिदंबर को मनाया जाता है, तो वहीं विश्व ह विश्व हिंदी दिवस 10 जन्वरी को मनाया जाता है, विश्व हिंदी दिवस मनाने का मकस्द दुनिया के तमाम देशों में, बसे भारतियों को एक सूत्र में बांधना भी है, मालम हो कि पहले विश्व हिंदी समविलन 10 जन्वरी 1975 में आड़पूर में और रिजास जारी. इस बीच बीपियसी के ओर से दिव्यांग उबिद्वारों के लिए एक एहम नरदेश जारी किया गया है जिसे अभियर्थी बीपियसी की अधिकारिक वेबसाइट अभियर्थियों का नाम और रोल नंबर अंकित है और साथ ही इनके दिव्यांगता के प्रकार को भी अंकित किया गया है मुख्य परक्षा में सफल अभियर्थी को जो इंटर्व्यू में उपस्तित होने वाले हैं उन्हें 11, 12, 13 जन्वरी को दो पहर 12 बजे PMCH पठना में उपस्तित होना होगा और साथ ही जिकसा जांच का हैस्साब बनना होगा अब मेडिकल कॉलेजों के छातरों की हाजरी लेगा स्वास्त विश्यविद्याले अब राजी के सभी मेडिकल कॉलेजों के छातर की हाजरी रिपोर्ट बिहार स्वास्त विश्यविद्याले की द्वारा ली जाएगी बता दे कि हर माह की पास तारी को मेडिकल कॉलेजों क छात्रों की उपस्तिती के रिपोर्ट भेजनी है। बिहार केड़र के सभी IPS अफसरों को देना होगा संपती का बियूडा गैन सरकार के ग्री विभाग की दोरा DGP को पत्र लिख कर बिहार के सभी IPS अधिकारियों के चल अचल संपती का बियूडा मांगा गया है। प्रकाशित किया जाएगा पतादी कि 15 फरवरी दोहजार चौबस तक 31 दिसंबर 2023 के सिधी के आधार पर पंचांग वर्ष 2023 के लिए चल अज़स संपत्थी की विवर्णी देने के साथ इसकी एक अतरिक्द प्रती अनिवारे रूप से विभाकोप लब्धकरा दी जानी हैं। सरकारी अफसर या करमचारी के खिलाफ शिकायत अब नहीं ले सकेंगे वापस। दे दिया गया है बता दे कि जारी के गए पत्र में कहा गया है कि जून 2005 में मुख्य सचीव के इस तर से लोग शेवकों के खिलाफ क्राप्त किसी बेनामी नाम से शिकायत पत्रों पर कारवाई करने को लेकर मार्ग दर्शन जारी किया गया था। पुरा करने का लग्छे नरधारिद किया गया था। आई दिन से जुड़े मामले सामने आते रहते हैं हालाके इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाद के ओर से जीतोर कोशिश की जा रही बता दे के ताजा वामला बिहार के जमुई का है जहां सेल टैक्स की टीम के दौरा जमुई शेहर के कछरी चौक से शराब लदे ट् करी करता है जबत सराब के साथ सारे ट्रांसपोर्ट के सामान को भी जब किया गया है जिसे कोर्ट में पेश किया जाएगा बाकी नयायाले के आदेश पर जो भी आदेश होगा उस अनुसार कारवाई की जाएगी फिलहाल ट्रक चालक उन्हें आई खिरासत में भेजा गया ह ये चात्रे नहीं दे सकेंगे इंटर की प्राक्टिकल परिक्षा। पत्र कैंसल कर दिया गया है किसी भी परिस्थिती में ऐसे चात्रों को practical परिक्षा में समलित नहीं कराया जाएगा इसको लेकर राजी के सभी सरकारी स्कूलों को आदीश पत्र भीज़ दिया गया है वही समी सिक्षन संस्थानों के प्रिधान अपने संस्थान में नमांकर र लने वाला है इस दुरान कारेकरताओं को बताया जागा कि लोग सभाचनाव किनमुदों पर और किस प्रकार से लड़ा जाएगा अजबारे में दार्जत के ये मुख्य प्रवक्ता शक्ति सिंग यादव के द्वरा जानकारी देते वे बताया गया किस कारेकरता संबेलन का आ भीकों की प्रगती के लिए नित्य ने कारेकरम और योजनाय बना रही है और उन्हें लागो भी कर रही है शिकायत दर्ज होने के बाद, सच्छा मंत्री की सफाई बिहार के सक्षा मंत्री प्रोफसर चंदर से kidnapped की दवारा मंदर को गुलामी का रास्ता बताने वाले बयान को लेकर शिव भवानी संके राश्ट्री अधर्ख लव कुमार सिंग के दवारा उनके खिलाफ सनहादर्च कड़ा दिया गया था वही अब इसके बाद सक्षा मंतरी के दोरा प्रेस कॉन्फरेंस कर अपने बयान को लेकर सफाई दी गई है की पार्टी के विधायक फते बहादुर सिंग ने सावितरी बाई फूले की बातों को दोराया था कि मंदर का रास्ता मांसि गुलामे का रास्ता होता है स्कूल का रास्ता प्रकाश का रास्ता होता है सुसील कुमार मोधी ने सीम नितीश पर उठाय सवाल बिहार के परवोप मुख्यमंतरी एवं राजस सभास सांसल सुसील कुमार मोधी के द्वारा एक बार फिर से जमीन के बदले नौकडी मामले को लेकर राजस सुप्रीमों लालो पुष्णाद यादब पर हमला बोला गया और साथी पेहर के मुख्यमंतरी नितीश कुमार पर भी तंच का सागया है उन्होंने कहा कि मुख्यमंतरी नितीश कुमार ने अपनी राजनितिक महत्वकांशा के चलते लालो परिवार के भ्रषचार से समझाधा कर लिया है इसलिए वे रेलवे की नौकडी के बदले दुबार चवाब नहीं मिलने पर जुलाई 2017 में स्वेंपद इस्तिफा देकर गड़बंदन तोड़ दिया था 6 साल बाद फिर मुख्य मंत्री के सामने वही परिस्थिती है और लोग भी वही है लेकिन असबार प्रधान मंत्री बनने का सपना उन्हें चुप रहने का बात थी हड कोई गेंद के साथ थोड़ी छेर चार करता है पाकस्तान बस थोड़ा और करता है जैसा की मैंने सुना है अब ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि अब ज़्यादा कैमरे हैं लेकिन पहले या काफी ज़्यादा हुआ करता था पाकस्तानी प्लियर्स इसे एक तरफ से उधर से भी नहीं लेकिन जिसे करानी आती है कराते हैं लोग बीस ओवर में घुमा देते हैं उल्टा बना देते हैं बॉल को जानी आग बिहार में क्या है पित्रॉल डीजल के रेड बिहार में आज यानी बुदहवार को पित्रॉल डीजल के रेड जारी किएक स्वध राजधानी पतना में आज पित्रॉल 17.54 और डीजल 94.22 रूपे प्रती लीटर में मिल रहा है मुझापर पूरे पेट्रॉल 7.89 रुपे और डीजल चिरानुन साथ 200 रुपे प्रती लीटर मिल रहा वहीं पुनिया में पेट्रोल कीमत 180 रुपे तीन रुपे और डीजल्टर प्रती लीटर है जहां पे ट्रॉल 1.6 रुपे प्रती लीटर और दीजल 96.25 रुपे प्रती लीटर की दर से मिल रहा है। अब बरतियाज के पांच सवाल की उठाबारा पहला सवाल है। शिराब के लतवाले लोगों मिट्टी भी संक्रमन से ग्रसत होने के आशनका कितनी अधिक होती है। इसका सही उत्तर है उप्षण C 5. अगला सवाल हिंदे दिवस कब मनाया जाता है। ऑप्षणे 10 जन्वरी, ऑप्षण B 14 स्टमबर, ऑप्षण C 12 नवंबर, ऑप्षण D इन में से कोई नहीं। इसका सही उतर है option B 14 सितंबर अग्ला सवाल राजित का जिला असर ये काड़े करता सम्मेलन का शिरवात कब से हुआ है? option 10 जनवरी, option B 9 जनवरी, option C 8 जनवरी, option D 7 जनवरी इसका सही उतर है option 10 जनवरी अगला सवाल पंचांग वर्ष 2013 के लिए अचल अचल संपत्ती की विवर्णी देने के साथ इसकी एक अतरिक धिफ्रती कब तक विवाग को देनी है बीते दिन हमाई दुरा पूछिया सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों न अप्रजाब अगर आप यूटूब से देखें चनल को सबस्क्राइब करना और अगर आप फेस्बुक से देख रहा है तो पेस को लाइक करना न भूले धन्यवाद